Hello everyone, welcome to Prakriti classes. I hope you all are doing well. तो दोस्तों, शिक्षक भर्ती से जुड़ी हुई एक बहुत ही अच्छी खबर निकल कर सामने आ रही है, जो आपके सहायक शिक्षक पद के तृतीय चरण की ऑनलाइन काउंसलिंग की जो प्रक्रिया थी वो शुरू होने जा रही है। तो इसमें जिन अभ्यर्थियों का चयन हुआ है उनका रोल नंबर यहाँ पर दिया गया है, तो आप देख सकते हैं जिनका भी नाम आया है वो। तो इसकी जो ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया है वो एक फरवरी 2024 से दोपहर के 12 बजे से 3 फरवरी 2024 के शाम 5 बजे तक स्कूल शिक्षा विभाग के वेबसाइट पोर्टल पर आप कर सकेंगे। तो जिनका भी इस रोल नंबर तक नाम आया है वो जाकर अपना ऑनलाइन काउंसलिंग स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ लिखा गया है आज दिनांक 30/1/2024 को ये सूचना दी गई है विभाग के द्वारा। तो इसमें लिखा गया है कि सहायक शिक्षक भर्ती जो 2023 की जो ऑनलाइन काउंसलिंग की सूचना दिनांक 23/8/2023 को जारी की गई थी। उक्त काउंसलिंग से वंचित अभ्यर्थियों के लिए दिनांक 1 से 3 फरवरी 2024 तक होने वाली काउंसलिंग के पश्चात जो तृतीय चरण के दस्तावेज सत्यापन में शामिल किए जाने हेतु निम्न अनुसार cut off rank निर्धारित किए जा रहे हैं। तो आप cut off rank देख सकते हैं कि किस कैटेगरी को किस रैंक तक बुलाया गया है। तो आप देख सकते हैं अनारक्षित जो आपके जनरल के पोस्ट हैं वो बिल्कुल पूरे हो चुके हैं, इसीलिए यहाँ पर जनरल के एक भी पोस्ट नहीं दिए गए हैं। फिर आप देख सकते हैं अनुसूचित जाति मतलब कि एससी कैटेगरी में आप देख सकते हैं कि 5441 से लेकर 6579 तक के अभ्यर्थियों को इसमें शामिल किया गया है। फिर आप देख सकते हैं अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति में 49,574 से लेकर 56,102 तक के अभ्यर्थियों को शामिल किया गया है। इसमें आपके मुक्त एवं महिला दोनों हैं। फिर आप देख सकते हैं कि अन्य पिछड़ा वर्ग जो है इसमें आपके 3047 से लेकर 3404 तक के अभ्यर्थियों को शामिल किया गया है। फिर आप देख सकते हैं दिव्यांग अनारक्षित में इतने रैंक तक के अभ्यर्थियों को, फिर दिव्यांग अनुसूचित जनजाति में भी शामिल किया गया है। फिर दिव्यांग अनुसूचित जनजाति और दिव्यांग अन्य पिछड़ा वर्ग में भी इतने रैंक वालों को शामिल किया गया है। और यहाँ पर एक नोट में भी लिखा गया है कि माननीय उच्च न्यायालय छत्तीसगढ़ के आदेश के परिप्रेक्ष्य में निम्न अनुसार रैंक के तीन अभ्यर्थियों को काउंसलिंग में शामिल किया जा रहा है। जो आपके ऐसे तीन अभ्यर्थी हैं उनका रैंक यहाँ पर लिखा गया है। तो जो इस रैंक तक अभ्यर्थियों का नाम आ रहा है वो अपना काउंसलिंग की प्रक्रिया स्टार्ट कर सकते हैं, काउंसलिंग फॉर्म इसमें भर सकते हैं। शालाओं के आवंटन पश्चात अभ्यर्थियों का जो दस्तावेज सत्यापन है आवंटित जिला के जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय में किया जाएगा।
अभ्यर्थी अपने समस्त आवश्यक मूल अभिलेखों सहित निर्धारित समयावस्थी समय अवधि में जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय में उपस्थित प्रदान, उपस्थिति अपनी प्रदान करेंगे। दस्तावेज सत्यापन तिथि की सूचना अभ्यर्थियों के लॉगिन आईडी तथा जो पंजीकृत मोबाइल नंबर आपका होगा उसमें प्रदान की जाएगी। जो आपके दस्तावेज सत्यापन की तिथि होगी वो आपके मोबाइल नंबर या आपके लॉगिन आईडी में उपलब्ध की जाएगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये है सारे cut off rank. तो जिन अभ्यर्थियों का भी नाम यहाँ तक आ रहा है वो अपनी जो ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया है वो एक से तीन फरवरी के बीच कर लीजिए। इसकी जानकारी आप पोर्टल पर जाकर कर सकते हैं, एजुकेशन पोर्टल पर जाकर। तो ये बहुत ही अच्छी जानकारी है। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर कीजिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take.